दोस्तों वर्काउट करते समय या उसके बाद हम कुछ ऐसी गल्तिया कहाई बढ़ते हैं जिस वज़े से हमारे बोडी नहीं बनते हैं या बोडी बनने में टैन रहते हैं तो दोस्तों ये तीन गल्तिया जान लो अगर आपको मस्कुलर बोडी बनानी हो तो Mistake No.1 वर्काउट करते समय किसी फैन या एसी के नीचे हमें वर्काउट नहीं करना चाहिए मतलब कि किसी ठंडी जगह हमें वर्काउट नहीं करना चाहिए अगर आप किसी गरम जगर पर workout करते हैं तो आपको बड़ी गरम हो जाती है, जिस्वे जैसा पसियवाता है और बड़ी detox होजाती है detox होने का पत्र है कि आपकी skin खुल जाती है और वो सरीर के नदर जितनी भी गंदगी होती है वो भाहर है आती है तो आपको दोस्तों यह ध्याना करना है कि आपको पाफीना आना जुरूरी है मिश्टेक नमर दो वर्काउट करने के बाद या उसके तीस मुने बाद आपको हलके ठने पानी से नहालेना चाहिए उसे होता ही है जो आपको करने के बाद आपको गरमचे नही पीना चाहिए नहीं कहनाला है ये बडी बनने में जाता टायम लगता है तो दोस्तों यह तीन गल्दियां थी जो आपको ध्यान रख रहा है, वर्काउट करते हैं यह वर्काउट करने के बाद कि जो आपको डही करना ऐसा, अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपकी वुड़ी वो जल्दी बन जाएगी को ज्यादा हेल्प में दोब तो आई फोप दोस्तों आपको वीडियो समझ में आ गए और अच्छी लगिये तो वीडियो का लाइक कर दो चैनल पर चैनल सॉब्स्काइब बेज़ा और बैसी वीडियो देखना चाहते हो चैनल में विजिट करते हैं तो मिलते नेक्स वीडियो म बाइब बाइब बाइब